के बाद में पुलिस ने एक स्विफ्ट कार से तीन करोड रुपे नगत बरामत किये बताये जा रहा है कि एरकाम दिल्ली इस्थित बीजेपी मुख्याले से लखनाओं में पार्टी फंड में जमा करानी के लिए ले जाई जा रही थी ये कार बुडगाओं के अजित मिश्र के नाम पर है और इस गाड़ी में अनूप अगरवाल और सिधार्ट शुकल सवार थे बताया जा रहा है कि आज सुबा चेकिंग के दौरान इंदरापूरा मिलाके में स्विफ्ट कार के चालक ने बैरिकेटिंग को तोड़ कर भागने क प्रयास किया वहां मौजूद पुलिस ने संदे होने पर कार को रोक कर तलाशी ली तो उसमें से तीन करोल रुपे बरामद हुए हैं सवाल अनुप कुमार अगरवाल से पूछा गया और सिधार शुकला को हिरासत में लेकर पूछटाच भी हुई है पूछटाच में दोनों ने बताया कि ये पैसा उनका है और वो इसे लखनव पार्टी फंड में जमा कराने ले जा रहे थे इस बीच आएकर के अधिकारी भी पहुँच गए और इतनी बड़ी रखम के सोर्स का पता लगाने में जुट गए हैं पुलिस को शक है कि ये काला धन भी हो सकता है इस बीच भाजपा के पूर्व महानागर अध्याक्षा शोक मोंगा इंद्रापूरम थाने पहुँचे और उन्होंने दावा किया है कि ये पैसा पार्टी फंड का है और ये लखना उजा रहा था इस बाबा तुन्होंने भाजपा के लेटर हेड पर लिखा है कि पत्र भी थाने में जमा किया गया है यानि कि बकायदा लिखित भी दिया है इन्होंने लेटर हेड पर लिखा है बीजेपी के इनस 24 पर ये वो गाड़ी थी जिससे इतनी बड़ी रकम पुलिस में बरामत की है पहले तो रोकने की कोशिश की गई इंदरापुरम में पूरा ये मामला दर्ज है चल रहा है जहां पर इसकी तफ्तीश की जा रही है कि आखिरकार ये पैसा आया कहां से सोर्सेस का पता निर्मान के लिए है ये जो लेटर पकड़ा गाड़ी के साथ पैसे दिखे उसने ड्राइवर ने कागज भी दिखाया अपना वाटसप भी दिखाया उसके बाद पुलिस इसे दूसरे डंग से दिखाना चाहती है माने अनिली आदव जी को बार बार बताया कि उसके पास ल करे दिखे पैसे